अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आप सबके साथ में naan gosht की बिल्कुल ऑथेंटिक रेसिपी शेयर करूंगी। जो शादियों में naan gosht बनाया जाता है ये वही रेसिपी है। एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको आपकी फैमिली को ये बहुत पसंद आएगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए देख लेते हैं कि इसे कैसे बनाना है। naan gosht बनाने के लिए सबसे पहले मैंने गैस पे एक कढ़ाई रख ली है, उसमें 160 ml मैं यहाँ मस्टर्ड ऑयल डाल रही हूँ। आप किसी भी ऑयल का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जो ट्रेडिशनली naan gosht बनाया जाता है वो सरसों के तेल में ही बनाया जाता है। तो यहाँ मैंने सरसों का तेल ले लिया है, उसे बहुत अच्छे से गर्म करने के लिए रख दिया है। तब तक ये हाफ़ टेबल स्पून मैंने नमक लिया है और दो तीन टेबल स्पून उसमें पानी डालकर अच्छे से हमें उसे मिक्स कर देना है। अभी हम इसे साइड में रख लेंगे। तेल हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए तेल कितने अच्छे से गर्म हो चुका है, धुआं निकल रहा है एकदम। अब हमने जो नमक का पानी बनाया था वो इसमें डाल देंगे और तुरंत ना हमें लिड से कवर कर देना है, क्योंकि जब हम पानी नमक का तेल में डालते हैं तो फिर उसमें से छींटे आते हैं। एक मिनट तक उसे इसी तरीके से हम बंद रहने देंगे, फिर हम कढ़ाई को खोल देंगे। और ये एक मीडियम साइज़ की प्याज है जिसको मैंने बारीक बारीक स्लाइसेस में कट करके इसमें डाल दिया है। प्याज को हमें फ्राई करना है, तो जब तक प्याज का कलर चेंज होगा तब तक ही मैंने हाफ़ टेबल स्पून हल्दी ले ली है और उसमें दो से तीन टेबल स्पून पानी डालकर हमें उसको भी बहुत अच्छे से ना मिक्स कर लेना है, एक भी लम नहीं होना चाहिए उसमें। हल्दी को अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया है। अब यहाँ हमारी प्याज जो है वो भी अच्छे से एकदम गोल्डन कलर की हो चुकी है, तो प्याज को अब हम बाहर निकाल लेंगे। और उसी ऑयल में ये मैंने पंद्रह से बीस मखाने लिए हैं, इन्हें हम फ्राई कर लेंगे। हल्का सा कलर चेंज हो जाए मखानों का, गोल्डन कलर के दिखने लगे, तब तक हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। और ये कलर चेंज हो चुका है मखानों का, तो उन्हें भी हम निकाल लेंगे। गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे और हाई फ्लेम पर ये जो हमने हल्दी का पानी तैयार किया था वो हम इसमें डाल देंगे। हल्दी को हमें भूनना है जब तक हल्दी में से दाना नज़र नहीं आने लगता है तब तक। जब तक ये कुछ गर्म मसाले हैं जिसमें तीन छोटे तेज़पत्ता हैं, चार पाँच लौंग हैं, दो छोटी दालचीनी के पीस हैं, एक बड़ी इलायची, एक दो छोटी इलायची, आठ दस काली मिर्च हैं, एक छोटा सा जावित्री का पीस है और छोटा सा ये मैंने स्टार ले लिया है बादियान का फूल। इन सभी को हमें ऑयल में डाल देना है, कुछ सेकंड के लिए उन्हें क्रैकल होने देना है। उसके बाद में हाफ़ के जी ये मैंने गोश्त ले लिया है। ट्रेडिशनली जो naan gosht बनाया जाता है, जो ऑथेंटिक naan gosht बनाया जाता है, वो बड़े के गोश्त में ही बनाया जाता है, लेकिन अगर आप चाहें तो आप मटन में भी इसे बना सकते हैं। और गोश्त को हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है उसका कलर चेंज होने तक। उसके बाद में दो टेबल स्पून भरकर इसमें हम लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे और उसको भी अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे, भून लेंगे। ये देखिए हल्दी और लहसुन अदरक के साथ में मैंने गोश्त को बहुत अच्छे से करीब पाँच छः मिनट तक ना भून लिया है।
अब ये मैंने एक बड़े साइज़ की प्याज को ना बारीक बारीक स्लाइसेस में कट कर लिया है। naan gosht में इसी तरीके से प्याज को काट करके डाला जाता है, लेकिन आप जैसे भी चाहें वैसे कट करके आप डाल सकते हैं, लेकिन थोड़ी बारीक कट करके डालिएगा। प्याज हम इसमें डाल देंगे। उसके बाद में मैं इसमें नमक डाल रही हूँ, तो मैं हाफ़ टेबल स्पून डाल रही हूँ, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। अब हमें इसे अच्छे से मिक्स कर देना है और इसको हमें भूनते रहना है। फ्लेम को हमें लगातार हाई ही रखना है। अब मैं इसमें हाफ़ टेबल स्पून लाल मिर्च का पाउडर डाल रही हूँ और पाँच टेबल स्पून भरकर मैंने इसमें दही डाल दिया है। अब हमें इसे अच्छे से मिक्स कर देना है और इसको हमें भूनते रहना है। naan gosht अगर आप बहुत अच्छा बनाना चाहते हैं, बिल्कुल शादियों जैसा टेस्ट आप चाहते हैं कि इसमें आए, तो फिर आपको उसको बहुत अच्छे से भूनना होता है, तभी naan gosht में एकदम ओरिजिनल वाला जो टेस्ट होता है वो आता है। इसको मैंने करीब सात आठ मिनट अच्छे से भून लिया है, ऑयल सेपरेट हो चुका है। अब मैं इसे गलने के लिए रखना है, तो मैं इसमें पानी डाल रही हूँ। एक से दो कप मैंने पानी डाल दिया है। आप इस रेसिपी को कुकर में भी बना सकते हैं, लेकिन ट्रेडिशनली ये कढ़ाई में बनाया जाता है, तो मैं उसी तरीके से आपको बनाकर बता रही हूँ। तो कढ़ाई में गलने में गोश्त को टाइम लगेगा, इसीलिए चालीस से पैंतालीस मिनट तक मैं इसे गलने के लिए छोड़ दूँगी। अब यहाँ जब तक गोश्त गल रहा है, हम एक इसका मसाला तैयार कर लेते हैं, जिसके लिए मिक्सर का मैंने एक जार ले लिया है। उसमें जो हमने प्याज को फ्राई किया था वो डाल दी है, हाफ़ टेबल स्पून खसखस डाल दी है और एक टेबल स्पून भरकर काजू डाल दिए हैं। ये मैंने टुकड़े का यूज़ किया है। और थ्री फोर्थ टेबल स्पून मैंने जो मस्क मेलन होते हैं, खरबूजे के बीज, वो मैंने डाल दिए हैं। उसके बाद दो छोटी इलायची, दो इंच का दालचीनी का पीस है, चौथाई जायफल, चौथाई जावित्री का पीस, और उसमें मैंने वन बाई फोर्थ कप पानी डालकर इसका एकदम स्मूथ पेस्ट बना लिया है। ये देखिए एकदम स्मूथ पेस्ट बना है। इसे अभी हम साइड में कर देंगे। अब यहाँ मैंने एक टेबल स्पून भरकर धनिया लिए हैं और one and half table spoon, डेढ़ टेबल स्पून कोकोनट पाउडर लिया है। धनिया हमने नहीं डाले थे स्टार्टिंग में, naan gosht में धनिया बाद में डाले जाते हैं। अब इन्हें हमें अच्छे से मिक्स कर देना है और अभी हम इसे साइड में रख देंगे। यहाँ करीब पैंतालीस मिनट हो चुके हैं गोश्त को गलते हुए। तो यहाँ मैं जो गोश्त है वो अच्छे से गल चुका है। मैं एक बार आपको देखिए तोड़कर दिखा देती हूँ। करीब नाइन्टी परसेंट तक गोश्त अच्छे से कुक हो चुका है। अभी जब हम इसको भूनेंगे तो दस परसेंट ये उसमें गल जाएगा। हमने जो धनिए और कोकोनट पाउडर को मिक्स करके रखा था वो हमें तुरंत इसमें डाल देने हैं और उसको हमें अच्छे से मिक्स कर देना है। गोश्त को मैंने बीच में दो तीन बार चला दिया था। आप अगर कढ़ाई में ये सालन बना रहे हैं naan gosht और अगर आप बीच में चलाते हैं, आपको ज़रूरत महसूस हो पानी की, तो पानी आप इसमें और डाल दीजिएगा। अब ये देखिए अच्छे से इसको मैंने भून लिया है, एकदम बहुत अच्छे से ऑयल सेपरेट हो चुका है। तो अब हमने जो पेस्ट बनाया था काजू का और बीज का, वो पेस्ट हम इसमें डाल देंगे और इसको हमें अच्छे से मिक्स कर देना है। अब हमें गैस की फ्लेम को लो कर देना है। अब ये मैं इसमें देसी घी डाल रही हूँ एक टेबल स्पून भरकर। इससे एक तो टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और दूसरा खुशबू बहुत अच्छी आती है। और जो ट्रेडिशनली बनाया जाता है naan gosht, उसमें देसी घी का इस्तेमाल किया जाता है। अगर आप नहीं डालना चाहते हैं तो फिर आप इसे स्किप कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद में हमने जो मखानों को फ्राई किया था वो भी हम इसमें डाल देंगे।
और लास्ट में हमें गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देना है और दो टेबल स्पून भरकर हमें इसमें केवड़ा वाटर डाल देना है।
तो बिल्कुल बावर्ची स्टाइल हमारा naan gosht बनकर तैयार है। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, अच्छी लगे तो लाइक।